Welcome to a day in my life, जहां आजकल लाइफ में थोड़ी सी अक्चली उबर खाबड ही चल रही है बज रहे होंगे अभी सुबह के साड़े नौ या पॉने दस मैं उठी हूँ आज बहुत ही जादा लेट अभनीत अल्रेडी ओफिस जा चुका है आजकल हम दोनों की ही लाइफ रूटीन की एकदम ही बैंड बजी हुई है हमारा रूटीन पहले ऐसा होता था कि हम सुबह उठते थे जल्दी वॉक पे जाते थे, साथ में बैटके थोड़ा टाइम स्पेंड करते थे मैं उसके लिए टिफिन बनाती थी, हम ब्रेक्फिस करते थे और फिर हमारा दिन की शुरू होता था अब जो है, रूटीन हो गई है थोड़ी सी गड़बढ मैं आजकल उठ रही हूँ, बहुत ही जादा लेट कोलकता से आने के बाद, आक्चली रूटीन में हो गई है थोड़ी सी गड़बढ और वो इसलिए भी हुई है, क्योंकि हमारे लाइफ में आये हैं कुछ-कुछ बदलाव वैसे बदलाव तो काफी अच्छे हैं अब तक मैं क्रू रह चुकी हूँ, एक हाउसवाइफ हूँ, एक यूट्यूबर भी हूँ बट अब एक उंट्रेपरणर बने की कोशिश में लगी भी हूँ आप जब भी कुछ नया शुरू करते हो ना, आपको बहुत सारे trials, errors, बहुत सारे नुकसान emotionally, financially, mentally देखने पड़ते हैं और उसके बाद अब अपने आपको properly set कर पाते हो हम फिलाल अभी उसी stage में हैं, जहां पर अभी हम बहुत कुछ सोच के समझने की कोशिश कर रहे हैं और अपने आपको build करने की कोशिश कर रहे हैं आज का मेरा routine थोड़ा hectic है क्योंकि अभीनीत अल्रेडी office जा चुका है और वो शाम तक आएगा and Agassya has also gone to his work So basically, आज का जो सारा load है, वो मेरे ही उपर है सुबह सुबह मैं दिन की शुरुवात में हनुमान चाली सा सुनना बिलकुल भी मिस नहीं करती हूँ मुझे लगता है थोड़ा सा positivity मिलता है, थोड़ा दिमाग शान्त रहता है और आपको थोड़ सा motivate रखता है पूरे दिन काम करने के लिए Otherwise also, मेरे लिए music थोड़ा सा therapy है मैं हनुमान चाली सा के बात नहीं कर रहे हूँ, मैं otherwise बात कर रहे हूँ कि हनुमान चाली सा के अलावा भी, अगर दिन भर में मेरे आसुआ जो music चलता रहता है तो मेरे लिए काम करना थोड़ सा आसान हो जाता है मचलियों को खाना देते देते, मैं अपने भी breakfast की तयारी कर रहे हूँ जिसमें मैंने लिया है आज brown bread with peanut butter और साथ में मैं ले रहे हूँ दूद breakfast करने के बाद मुझे निकलना है बाहर बाहर मैं इसलिए जाना चाती हूँ because packing करने के लिए हमारे पास raw materials कतम हो गए थे and मुझे जा के stationery से समान लेके आना था एक चीज है जो मैं बहुत ही desperately करना चाती हूँ वो है driving सीखना and that is because अभी मैं एक दम लचार हो गई हूँ क्योंकि review करने के लावा मेरे पास कोई option नहीं है breakfast करने के बाद मैंने नहा लिया and उसके बाद I just got ready to go out I'm trying to keep it very simple today because I also have a lot of work and I want to wear comfortable clothes तो मैंने कुर्ती सेट पहना है अभी just doing a little skincare because मैं बहार जा रही हूँ तो sunscreen लगाना बिल्कुल भी नहीं बूलना चाहिए and just so to ensure कि अच्छे से moisturizer लगा हुआ है I massage my face for some time and उसके बाद थोड़ा सा lip color लगा के I was all ready मौसम भी अच बैंगलर का बहुत ही प्यारा होके रखाता वैसे एक दिन नहीं मुझे तो हर दिन बैंगलर का मौसम वैसे प्यारा ही लगता है I'm quickly going to wear my watch and take a handbag so as to ensure कि अगर मेरे पास कुछ समान हुआ तो वो इसी जोले में अटक जाए and मैं जल्दी से अभी निकल रहे हूँ नीचे क्योंकि ट्राइवियों से ड्राइवर आ चुका है अभी फिलाल मेरे पास अगस्त्या की गाड़ी की चाब भी है और वो इसलिए क्योंकि उसके पास ऑटोमाटिक गाड़ी है और मैं कोशिश कर रहे हूँ कि मैं ऑटोमाटिक गाड़ी अब चलाना सीख लूँ बस उसके लिए एकदम थोड़ा सा टाइम निकालना ज़रूरी है बट वो हो नहीं रहा है एनिवेज घर से निकलते हैं और चलते हैं नीचे गाड़ी की तरफ यहाँ पहुशने के बाद मुझे पता चला कि ड्राइवर जो हैं वो अपार्टमेंट के अंदर ही खो गए हैं और काफी देर, मतलब आप समझ लो कुछ 15 से 20 मिनिट बाद वो मेरे लोकेशन पे पहुँच पाए डिस्पाइट दे फैक कि वो अपार्टमेंट के अंदर ही थे तो इधर उतर घूमते घूमते मैं उनका वेट कर रही थी और इस समय तो मुझे बहुत heavily realize हो रहा था कि बेटा तुम driving सीख लो, नहीं तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा ऐसा मैं खुद भी as a person सीखना चाहती हूँ बस मुझे तो नहीं ट्राफिक से ड़ लगता है निकल गए थे हम काम से सबसे पहले मेरा काम था कि यहां से मुझे जाना था stationery और मुझे लेके आने थे कुछ raw materials उसे के साथ साथ मैं जा रही थी अपने delivery agent के दुकान पे पूछने के लिए कि हमारा समान कहा है कुछ पांच दिन हो गए थे कि हम आपका समान लगा देंगे and यह first ही impression इतना खराब जाएगा इसके लिए मैं बिल्कुल भी ready नहीं थी tension के सबे मुझे एक ही आदमी याद आता है मोटा तो मैंने उसे फोन पे बात किया and उसने का कि देखो यार tension लेके ऐसा तो है नहीं कि समान आ जाएगा उसको जब पहुँचना होगा वो पहुँच जाएगा and जितना तुम stress लोगी उतना तुम अच्छे से efficiently काम नहीं कर पाऊगी which I also agree तो मैं चुपचा पागे घर जल्दी से मुझे जितने भी packaging मेरे पास ready थे उनको फटाक से मुझे तयार करना था and मुझे आज वापस जाना था shipping करने के लिए भी तो बस मैं यहां लेके बैट रही हूँ अपने सारे packages along with certain raw materials to ensure कि मैं इनको भी अच्छे से pack कर दूँ ताकि इनको तो कम से कम हम shipping पे लगा दें since we are also new to this field हमें नहीं पता था कि shipping के लिए कहां से क्या सही रहता है तो मेरे हिसाब से तो मैं यह करने वाली थी कि मैं जाने वाली थी DTDC और वहाँ पे जाके इनको देने वाली थी ship करने के लिए ideally हमने अपने लिए एक budget बना के रखा था कि इस budget के अंदर हमारी जो है सारी shipping हो जानी चाहिए बट वहाँ जाने के बाद जिस budget में मैं सोची थी कि shipping हो जाएगा उसका triple amount मांग रहे थे companies जिसको सोच के तो मेरा मतलब हालट tight हो गया था and I was super super shocked बट फिलहाल तक मुझे इस बात पता नहीं थी और मैं अभी निकल रहे थी मैं सारे समान को shipping में देने के लिए भगवान जी के सामने माता टेक रहे थी कि ये हमारा पहला order है जो बाहर जा रहा था तो भगवान सब अच्छे से करते रहेगा बट फिलहाल आप जो मुझे देख रहे हो वो मेरा पूरा journey है कुछ दो घंटे के बाद जहां मैं अलग-अलग companies के दुकान पे गई और वहाँ पे जाके उनकी rates सुनी और इतना हकपका आ गई थी कि भाई साहाब इतने महंगे में लोग ship कैसे करते हैं मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था अभी जो है मुझे ना खाने की सख जरूरत है मैं वो वाली आदमी हूँ जिसको अगर स्ट्रेस होता है तो तुम खाना देदो तो वो बहुत ही खुश हो जाती है और फिलाल मेरा मूँ से आपको समझ में आई रहा होगा कुछ भी मुझ से काम हुआ ही नहीं कहां मैंने सोचा था कि याज शिपिंग निकल जाएगा और प्रोड़क्स के बार मैं पता चल जाएगा कहां मुझे कुछ भी नहीं पता चला और मैं एकदम ही स्ट्रेस्ट आउट हो गई ना हमारा शिपिंग हुआ ना कोई और काम हुआ निराश हाल में मैं पहुँच गई अपने बालकनी यहां उना मुझे अपने घर में सबसे जादा सुकून मिलता है क्योंकि यहां मैं जब भी बैठती हूँ तो मेरा दिमाग थोड़ा सा टेंशन फ्री हो जाता है All I want to do is enjoy whatever I am drinking इसके बाद मैं लग गई थी खाने की तयारी करने के लिए आज खाने में बना रही थी मैं दाल तड़का और साथ में रोटी और सबजी We usually try nowadays to eat food by 6 और 7 So as to ensure कि हम लोग का एक तरीके से intermittent fasting हो जाए Dinner करने के बाद I finally sat peacefully And just wanted to go back to bed But then, रात को दस बजे के करीब हमें अचानक से लगा कि चलो यार थोड़ा राइड पे चलते हैं हावा खा के आते हैं आज कल जो हम एक दूसरे को time देना ही भूल गए हैं And ये बात हमें realize करना बहुत ज़रूरी है कि काम सब अपने जगा होता रहेगा But इस चकर में हमें tension, sad और ऐसा stress में नहीं रहने का है Agastya had also joined us And then we went, guess where, to the airport Despite the fact कि हम लोग बहुत ही ज़्यादा थके वे थे But ये वो time था, जब हम लोग एकदम ही अपने zone में थे इन दोनों कोई देख लो इस समय ना ये लोग भूल चुके थे कि ये कोई office office में जाते हैं या कुछ भी है एकदम ही मस्ती मजाक वाले board में खीकी काका करते हुए हम लोग पहुँच गए T2 airport वहां से हमने लिया shuttle bus जो की जाता है T1 airport कुछ दिन पहले किसी ने मेरे comment में लिखा था कि तुम ही लोग हो जिनको बैंगलोर एरपोर्ट जाने का craze है हमें तो ऐसा कुछ नहीं है तो ये रात के डेड़ बजे का आप नजारा देख लो यहां सिर्फ शायद 30% लोग होंगे जो फ्लाइट से कहीं आ रहे हैं या जा रहे हैं बाकी लोग यहां long drive पे ही आते हैं अपने family या friends के साथ आके time spend करते हैं हवा enjoy करते हैं यहां का खाना पीना enjoy करते हैं और इत्मिनान से फिर निकल लेते हैं घर की तरफ मुझे लगे थी भूख तो मैंने मंगाया था chili cheese toast और साथ में coke और फिर वापस T2 आने के बाद मुझे और अगस्ते को लगा कि एके coffee पिया जाए तो मज़ा आ जाएगा और फिर हम निकल लिए घर की तरफ despite the fact कि सुवे जो है बहुत सारी टेंशन थी बट हमें था कि हमें थोड़ा सा अपना mental peace भी चाहिए तो हम गय थे राइड पे हमने थोड़ा सा enjoy किया हमने खाना पिना काया and this is how we end our day it is very important in life to know what your faults are to understand what your mistakes are and to come out of it with a positive mind taking you to my studio room this is the final setup of how the entire studio room feels like and in the end I am ending my day with again a little skincare because इतना दूल मिटी में जाते हैं तो obviously बाल वाल और फेस जो है वो खराब हो जाता है it is very important to cleanse the face पीछे अपको अभी नहीं दिखी रहा होगा फोन में बात करते करते हैं he is ensuring that our bed is clean and ready to sleep and here I am doing my little night care routine in which I am just applying a moisturizer आज मेरा स्किन थोड़ा सा ज्यादा रफ लग रहा था तो मैंने सिफ क्लिनिक का moisturizer ही यूज किया और to be honest ऐसा नहीं कि मैं एक ही चीज़ डेली यूज करती हूँ मैं हर दिन अपने स्किन के साब से चीज़ चेंज करती रहती हूँ ensuring that I comb my hair properly और फिर उसको चीज से बेनी बांद ले रहे हूँ क्योंकि ये मम्मी का नुसका है कि बाल को अगर आप नीचे से मोड दोना तो hair growth जो है वो जिल्दी हो जाती and that is it for today thank you so much for watching बाबाई, नमस्ते, जैहिंत